इंसान ने जब से समुद्र में सफर करना शुरू किया है तब से सैकड़ो जहाज है जो डूब चुके हैं लेकिन अगर किसी जहाज के बारे में सबसे जाधा बात की जाती है तो उसका नाम है टैटनि अपने समय का सबसे शांदार जहाज था टैटनि जहाज को बनाने वालों ने इसे कभी न डूबने वाला बताया था लेकिन सन 1912 में अपनी पहली ही यात्रा के दोरान यह डूब किया इस हादसे में 1500 लोगों की जान चली गई थी इस हादसे पर गाने लिखे गए, किताबे लिखे गई और आस्कर जीतने वाली फिल्म टाइटैनिक भी बने था 14 अप्रेल की रात करीब 11 बच कर 40 मिनट पर जहाज के प्रहरियों ने एक आइसबर्ग को देखा था प्रहरियों के चैताओं ने देने के बावजूद जहाज पूरी रफ्तार से आगे बढ़ रहा था आइसबर्ग से जहाज के टक्राने से पहले जहाज को 6 बार चैताओं या मिली थी टाइटानिक जहाज की बर्ग की उची चोटी आइसबर्ग से जोरदार टक्रा गई और दीरे दीरे जहाज के निचले हिस्से में पानी भरना शुरू हो गया यह आइसबर्ग 100 फीट उचा था और यह जहाज उत्तरी अट्लांटिक सागर में दूप चुका था एक तरफ जहाज समुद्र की कोज में दीरे दीरे समा रहा था तो वहीं सभी यात्रियों के अंदर डर का माहौल पैदा हो गया था मौत सामने थी लेकिन कुछ लोगों ने समस्तारी दिखाई और जहाज से लोगों को बचाने के काम शुरू किया महिलाओं और बच्चों को पहली प्राक्मिक्ता दी गई और जहाज में मौझूद लाइफ पोर्ट से सबी को उतारा जाने लिगा किवल दो गंटे बचे थे जहाज को डूबने में और हर एक सेकंड लोगों के लिए कीमती होता जा रहा था जहाज पर लगबग 3,000 से अधिक लोग सवार थे जिन में से 2,000 से अधिक यात्री थे और बागी क्रूब मेंबर्स थे उन में से लगबग 1500 लोगों की मौत हो चुकी थी सबकी जान बच सकती थी लेकिन जहाज पर केवल 20 ही लाइफ पोर्ट थी इस दुरगटना के बाद समुद्र पर लगबग 300 से अधिक लोगों की लाशे तैर रही थी बागी लाशे कहां गुम हो चुकी थी किसी को नहीं बता टाइटैनिक जिस पानी में दूब रहा था उसका तापमान इतना कम था कि महस 15 मिनट की बीतर ही इनसान की हट्टी गल सकती थी माना जाता है कि जहाज में मौजूद म्योजीशन इसके दूबने तक म्योजिक बजाते रहे जिसे मढने जा रहे लोग अपने आखरी समय को खुशी से बिता सके इस जहाज का मलबा ढूणने में 75 साल लगे और 1 सतंबर 1985 को टाइटैनिक का मलबा समुद्र में खोज लिया गया यह जहाज दो टुकड़ों में मिला था लेकिन बहुत से लोग टाइटैनिक में सफर्ण नहीं करने वाले थे टाइटैनिक के मालक वाइट स्टार लाइन ने अपनी दो समुद्री जहाजों की यात्रा कोईले की कमी के कारण रद्द कर दी थी इन दो जहाजों के सभी यात्रियों को टाइटैनिक जहाज में शिफ्ट किया गया था आज से करीब 100 साल पहले प्रश्यों की संख्या अधिक थी खाने पीने से लेकर एक्सराइस करने की फूरी सुवी था थी टाइटैनिक का डूगना अपने साथ ही कुछ कॉंस्पिरेंसिस थ्योरी लेकर चलता है आईए आज हम आपको बताते हैं टाइटैनिक से जुड़ी कुछ ऐसे ही कॉंस्पिरेंसी थ्योरी के बारे में सबसे पहरी थ्योरी की बात करें तो इसे ममी का शाप खा जाता है इस थ्योरी के मताबिक टाइटैनिक जहाज जब इंग्लेंड से नुई यॉर्क के लिए निकला तो इस पर एक शापित ममी लदी हुई थी इस ममी के शाप से ही टाइटैनिक जहाज का हाथसा हुआ और वह डूब गया अलंकि बृतिश मूजियम के मताबिक यह ठीओरी पूरी थ़रा गलत है क्यूंकि ममी 1990 से पहले कभी मूजियम से बाहर निकाली ही नहींग दूसरी थियोरी है, बेंकर ने टाइटानिक डुबो दिया। दूसरी थियोरी के मताबिक इस जहाज को जान बुच कर डुबोया गया। कॉंस्पिरेंसे थियोरी गढ़ने वालों के मताबिक इसके पीछे बेंकर जेपी मौरगन का हाथ था जो अपने प्रतिद्वन्दी करोड़ पतियों को खतम करना चाते थे। ये प्रतिद्वन्दी थे जेकब एस्टॉर, बेंजमिन, गुगेन, हैम और इसी डॉर इस्टॉस। तीनों की ही टैटैनिक खासे में मौत हो गई थे। थोरी के मुताबिक जेपी मौरगन भी जहाच पर चड़ने वाले थे। लेकिन आकरी वक्त में उन्होंने अपना प्लान्ट बदल दिया। अमेरिका में फैडरल रिजर्व बैंक की स्थापना का यह तीनों फिरोध कर रहे थे। जबकि मौरगन इसके समर्तन में थे। टैटैनिक टूबने के एक साल बात ही फैडरल रिजर्व बैंक की स्थापना हो। तीस ही थूरी है कि कभी टूबा ही नहीं इस थूरी के मुताबिक जहाँ की मालक कंपनी ने टै्टेनिक की ही तरह दिकने वाले जहाँ ओलम्पिक से इसे बदल दिया था थियोरी के मुताबिक कंपनी ओलम्पिक से पीछे शुडाना चाहती थी और उसे इंशुरेंस का पैसा भी चाहिए था इसी वज़े से टैटैनिक की जगे ओलम्पिक को डुबोया गया हलाकि आज तक ऐसे सबूत साफ तोर पर मौजूद हैं जिसकी मुताबिक टैटैनिक जहाज ही पानी में डुबा था टैटैनिक को पंडुबी ने डुबोया टैटैनिक का हादसा 1914 में प्रतम विश्वियुद्य होने से ठीक पहले हुआ था एक कॉंस्पिरेंसी थियोरी के मुताबिक चर्मन पंडुबी ने इस पर हमला किया था जिस कारण के हज जहाज डूब गया कई याद्रियों ने दावा किया कि उन्होंने दस से बारा किलोमेटर की दूरी पर एक पंडुबी जैसी दिखने वाली चीज देखी थी हलांकि बाद में यह एक फर्जी दावा साबित हुआ एक्सपर्ट मानते हैं कि टाइटैनिक दूबना एक हाथसे के कारण हुआ था जहाज एक परफीली चट्टान से टकरा गई थी इस टकर के बाद जहाज के अंदर पानी बढ़ने लगा जिसके कारण चहाज दूब गया और दो टुबनों में पट गया हाथसे के 73 साल बाद यानि की 1985 में कैनेडा के न्यूफाउंड लेंड के करीब इसे सागर में हो जब गया तो यह थी कुछ ऐसी थियोरीस जो की पिछली 100 सालों से चलती आ रही है आपका इन पर क्या कहना है और आपके अकॉर्डिंग टाइटैनिक की दूबा और उसके पीछे क्या रीजन हो सकता है आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं थैंक्स पर रोचिंग